अर्य हाथ जोड़ने अर्य जिकरूजी आयो था दे बार ने क्योंकि अर्य दुनिया महाने मोसा दुनिया महाने मोसा बोले एक टाबदे भार ने केवी अजमल सुनुरी सावरा इतरों मत बनरे मूधी केवी अजमल सुनुरी सावरा इतरों मत बनरे मूधी एक टाबदियों मने दिवे तो नहीं घटे ठादी नहीं सुने ला भिगन करूला आयो घर सुना अरले दुनिया महाने मोसा बोले एक टाबदे भार ने दुनिया महाने मोसा बोले एक टाबदे भार ने केवी अजमल सुनुरी सावरा इतरों मत बन मूधी और एक टाबदियों मने दिवे तो नहीं घटे ठारी पूधी और नहीं सुने ला नहीं सुने ला भिगन करूला आरी पूझा आरती में भिगन करूला मर जाूला लोगों रो भरो सो उड़ जावे ला थारे उपर सो गेग भगत भगवान जी चोकट पर मर गयो पाचो घर ना जाओ बहुत देर हो गई अब भगवान जी आगे अजमाल जी सर पटक पटक रो रहा है अजमाल जी महाराज जी उपर देखे हो तो भगवान जी मूर्ती मुस्कराती हुई देखी अब और कुछ होनी पास में बे बाजी दीर लाडू लाया भगवान ने भोग लगाने वास्ते अजमाल जी महाराज रीस में बे बाजी दीर लाडू भगवान जी मूर्ती ने मार दिया मंदिरा पुजारी जी दाड़ता दोड़ता भागता भागता है बोलेगी ठागरा कई खुका मांडो मांडो है अजमाल जी महाराद पुजारी बता दे कठे बार कारोना तमे दोड़ दर्शने करीवाने आयो जीओ अब बोले पुजारी जी इतना साल हुआ आप सुबह साम भोग लगाओ आरती करो आपने तो पतो वैला की भगवान कठे और बड़ी रीस में जब पुजारी जी देखे ठागरा ने तो पुजारी खुद डर गया बोले बताओ नहीं तो एक मिनिट में मंदर खाली करो पुजारी जी अब सीधो सीधो जवाब क्यान देवे ठागर साब गर्मी ज़्यादा पड़ रही है जेट महीनों है और इती गर्मी भगवान ने सेहन नहीं वे तो भगवान अभी समुद्र में विश्राम करने वाज़ते गया है पंडित बोल्यों सुनो ठागरा मूरत आगे कहीं लड़ो और सावरी आसू मिलनों वेतो समंदरिया में समंदरिया में फूद पड़ो क्योंकि इन सागर पीपा जी ने मिलिया चार भुजारदार ने भगवान पीपा जी ने मिलिया थाने भी मिल जाची पुजारी जी कह दियो कि ठागरा समझ में नहीं आवे, भगवान समुदर में विश्राम करनमास्ते गया है गुलेतरी बात सुनी अजमल ने समधरिया में कूद पड़ा और सोने का तो महल देख्या, तीदा पन्ना खूब जड़ा आये सामरे दर्शन दीना सिर पर पट्टी बांधने भगवान ने माथा उपर पट्टी बंदी हुई है माथा उपर सुखून बेरियो है अजमाल जी माराज बड़ा का बका हो गया बोले भगवान के कर दो खबरा मैं तो सुने हो तो की आप तो बहुत बड़ा आद्मी हो आप तो इन तीन त्रुलोकरा नाथ हो आप तो बड़ा शक्तिशाली हो और आप इतना बड़ा शक्तिशाली हो तो फिर आपने माता उपर चोट कैसी है भगवान मुस्क्राता कह दिया कि अजमाल थारे जड़ा कई बड़ा भगती दुनिया में है रे बोले भगवान हो कई बोले कोई भगत मारे लाडूरी मार दी अजमाल जी बोलिया भगवान मैं तो भी मूर्ती ने मारी आपने चोट गटू लागी तब श्री हरी विष्णू अजमाल जी माराज ने समझाया बोले कि देख अजमाल उन मूर्ती में मारो वास नहीं होतो नी तो तू कोई बारा बारा साल तक धोड़ी आतो अजमाल जी माराज बगवान ने चर्णों में गिर गया और भगवान में हाँ चोड़न विंती करने लागा अजमाल जी माराज जब बगवान ने चर्णों में पड़या तो बगवान अजमाल जी माराज ने कहो कि अजमाल चिंता ना करना थारे बडो विरम दे वेला अजमाल जी महाराज ने उस बात को इपकड लिया तो ले बगवान बडो विरम दे वेला तो छोटो कुण वेला तब शीहरी विश्णो अजमाल जी महाराज ने खेने लगा बोले है दूडारी दूज राव जिराव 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 जद चंदो करेड़ जिराव आविदे बनियाव सूँ तुदा की जेवी सी बरस चोपनो नयो बास जद बरस चोपनो मास भाद वो नयो चांद जद भूगेला परस एक सेट वो नास भाद वो नयो पांद जद उगेला सुनरे अजमल ठारे पालडे तो दो ताबद जूलेला ओ पानी रो तो धूद बनेला पानी रो तो धूद बनेला कू कू पगल्या आंगने बबान के उतार की बात है तालियों के साथ में अजमाल जी माराज भगवान रा कॉल वचल कर अपने घर आ जावे कुछ समय बाद में मेना देजी बीरम देजी ने जन्म दियो और उसके कुछ समय बाद एक दिन रात रा 1461 साल भाद मेनेरी दूज की रात चंद्रमा उगयो चारों तरफ तूफान आयो और अजमाल जी माराज भगवान रे वचन अनुसार कुंकूरा पावम दियो गर्रों सारों पाणी दूद बन गयो चारों तरफ रोष्टी हुई आटा अशों गरजना हुई और भगवान अजमाल जीरे जबांगने में आया तो भग दोग लिख्यो ए खमा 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 हो गवरी अजी माल राज खमा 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 हो गवरी अजी माल राज खाने तो पूजे राज स्थाने जीयो गोजे राते जीयो खमा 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 राजा रामसा पीर ले खमा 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 ओ भादरवादी दूजी चाननी अच्मल घर अवे ताद लियो ओ भादरवादी दूजी चाननी अच्मल घर अवे ताद लियो कूगू पगिल्या मांड सावरियो पालनिये में पोड़ी गयो कूगू पगिल्या मांड सावरियो पालनिये में पोड़ी गयो दो दो बालक देखी पालनिये सगडा अजर जी भड़ी लागा बार काना तिरी लिला देखी बार काना तिरी लिला देखी अज मल मन में हर इशाया आने दो पूझे राजस आने जी ओ गुझी दा दी जी ओ खमा गणी गणी खमारा जारा अमसा गणी गणी खमारा जारा अमसा पीर में हुआ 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 微ड़़ड Kebase इसाध्या मट का बारका दो पिख्याओ अज़ हां के अज़शत । झर हो इसनी खमारा काaky मैं हरे हुआ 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 मैं इसनी अजरmy दो ज़ग VAN पहलो पर्चो पिता अजमल जी ने दीनो कूँकूडा पगल्या मंडाया और दूजो दूजो पर्चो माता मेना देने दियो उफन तो दूद दूद दबायो दो दो बाण की देखी पालनिये मेना देशन का लाई ओ कई जादू ओ यो घर में माता मन में घबराई मारी शंकान मिटाई लीला देखी शाम सुंदर दी लीला देखी शाम सुन्दर दी इवड़े आयो है तरफाद थाने तो उजे राजस्थाने जीयो खमा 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 हो थाने तो उजे राजस्थाने जीयो खमा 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 राजा रामसा अरे गेरी गेरी विर्खा भाजा थे पाच्छा कहीं आजा गेरी गेरी विर्खा भाजा ओ थे पाच्छा कहीं आजाओ उमने सांची सांची बाती बता रो तारियों के साथ में गेरी गेरी विर्खा भाजा पाच्छा कहीं आजाओ आने सांची सांची बात बता रो गेरी गेरी विर्खा भाजा पाच्छा कहीं आजाओ कर दो a मने सांची सांची बात बताव आघर में हुयो कहीं है बगवान भी किर्पा ही इतनोों गेरों जमानों वने ही आशंका है कि ए और गेरों जमान होए थे आपने खेत में बाउला नहीं तो खाउ लग आई बोलो कहीं बात अब गावरा ठाकुर था तुन बोले के थे बांजियाओ एक असी बरसना डोकरा आगे आया आधपक धुजे और अजमाल जी महाराज रे सामने हाथ जोड रके हो कि बाप जी आप तो ठाकुर हो आप तो मालिक हो आप तो अंदाता हो पर अरे थे तो अजमल जी बीरा बांजियाओ कहीं जो थे तो अजमल जी बीरा बांजियाओ कहीं जो भारा सुगन खराब खणा ओयाजियो खमा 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 खमारे कबर अजिमाल जी रूमी चिरा राजा हे लो साम्बलो जी यो खमा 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 खमारे कबर अजिमाल जी बीरा थागुर साब अंदाता आप तो मालिक हो पर अंदाता आप बांजियाओ अब देखो कर्सा आवल कावल शब्द के दिया अजमाल जी महराज रे पेरों निचों बात सुण और धर्ती निकल गई किसान ने आडा टोडा बोलता बोलता अपने घर चलया गया अजमाल जी महाराज दिरे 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 अपने घर पहुंचा जब पतिदेव ने मेना देजी उदास देख्या तो पोल दियो पिया जी ओ सजना आप यह आज बिलका बिलका लाग रहा हो कहीं बात है आप बड़ा धुखी हो आप मने बोलो अजमाल जी महाराज दिरे आँख्या मुँ आशू आगया भूली राणी बांजी ओ के वेरे मरो मुख्य नहीं देखे अरे बांजी ओ के वेरे मरो मुख्य नहीं देखे एडा काई पाक कमाला जी ओ अमा खमा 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 रे कबरे अचि माला रूनी चिरा राजा हे लो सामलो जी ओ अमा खमा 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 रे कबरे अचि माला देखिए अजमाल जी महराज रोता थका आख्या में आशोरी लड़ी बेवे अपनी राणी मेना दिने कहने लागा बुला राणी इन सु चोको है कि भगवान मने दुनियाउं उठा ले बांजिया बांजिया करे देखिए जब कभी भी आपके हमारे गर में कभी ऐसा मौका होता है तो पत्नी अपने पती को निश्चित रूप से दिरजब बंदाती है कि चिंता ना करो भगवान सब ठीक करेला मेना देजी भी अजमाल जी महराज ने समझाया बोले पिया जी चिंता ना करो ना अब बारा साल तक द्वारी का दिश्चा दर्शन किया एक बार मैं बोल रही हूँ तेर भी बार फिर चले आजाओ और इन बार द्वार कारो नात आपने मंदरी इच्छा जरूर जरूर पूरी करेला बाजरी ने लाडू बनार दिया अजमाल जी महराज ने दिया बोले भगवान ने भोग लगाई जो और भगवान ने सचे मन सु प्रार्तना कर जो अजमाल जी महराज फिर द्वारी कारे रस्ते रवाना हो गया सर्दी गर्मी बरसात उलबाना पाड़ा ठका पावां में छाला पड़ गया एक सामरियारी आस लिया अजमाल जी महराज बेता गया बेता गया बेता गया एक दिन द्वारी का देश्ट्रे मंदीर रे आगे जा हाँ जोड़ खड़ा ओगे बोले भगवान बारा बारा साल तक आयो थे मारी नहीं सुनी तेरी भी बार फिर आ गयो और इस बार यदी नहीं सुनी तो थारी चोकट पर मातो पटक पटक मर जाऊ ला पर पाचो घर ना जाऊ और अर्य हाथ जोड़ने अर्जिकरूजी आयो था दे बार ने क्योंकि अर्य दुनिया महाने मोसाब दुनिया महाने मोसाब बोले एक कापद देखार ने केविय जमल सुनूने सावरा इतनों मत्रप् केविय जमल सुनूने सावरा इतनों मत्रप्ण दे मूंजी एकटा बजियो मने दिवे तो नहीं घटे था दी नहीं सुने ला विगन करूला आयो घर सो भार ले दुनिया महाने मोसाब बोले एक कापद देखार ने दुनिया महाने मोसाब बोले एक कापद दे पार ने बोले केवे केवे अजमल सुन सावरा इतनों मत्रप्ण मूंजी और एक ताबरियो मने देवे तो नहीं घटे थारी पूंजी और नहीं सुनेला नहीं सुनेला विगन करूला आरी पूजा आरती में विगन करूला मर जाओला लोगोरो भरोसो उड़ जावेला थारे उपर सो एक भगत भगवान जी चोकट पर मर गयो पाचो घर ना जाओ बहुत देर हो गई अब भगवान जी आगे अजमाल जी सर पटक पटक रो रहा है अजमाल जी महाराज जी उपर देखे हो तो भगवान जी मूर्ती मुस्कराती हुई देखी और जब मूर्ती ने मुस्कराती हुई देखी अजमाल जी महाराज जी नो क्रोध और बढ़ गयो अब और कुछ होनी पार्स में बे बाजिरी रराडू लाया भगवान्य भोग लगाने वासते अजमाल जी महाराज रीश में बे बाजिरी रराडू भगवान जी मूरतिरे मार दिया मन्दिरा पुझारी जी दाडता दोडता भागता भागता है बोलेगी ठागरा काई कुका मांडो मांडो है अजमाल धी महाराद पुजारी बता देख थे बाद कारोना तो पुजारी बता देख थे बाद कारोना अतमे तो दर्शने करीबाने आयो जीओ अब बोले पुजारी जी इतना साल हुआओ आप सुबे साम भोग लगाओ आरती करो आपने तो पतो वैला कि भगवान कठे और बड़ी रीस में जो पुजारी जी देखे थाकरा ने तो पुजारी खुद गर गया बोले बताओ नी तो एक मिनिट में मंदर खाली करो पुजारी जी अब सीधो सीधो जवाब क्यान देवे तो ठाकर साब गर्मी ज़्यादा पड़ रही है जेट महिनो है और इती गर्मी भगवान ने सेहन नी वे तो भगवान अभी समुद्र में विश्राम करने वास्ते गया है पंडित बोलियो सुनो ठाकरा मूरत आगे कहीं लड़ो और सावरी आसू मिलनो वेतो समंदरिया में समंदरिया में पूद पड़ो क्योंकि इन सागर पीपा जी ने मिलिया चार भुजारदार ने भगवान पीपा जी ने मिलिया ठाने भी मिल जाची पुझारी जी कहा दियो कि ठागरा समझ में नहीं आवे भगवान समुद्र में विश्राम करण मास्ते गया है गुले तरी बात सुनी अजमल ने समधरिया में कूद पड़ा और सोने का तो मेहल देख्या तीरा पन्ना खूब जड़ा आये सामरे दर्शन दीना सिर पर पट्टी बांधने भगवान रे माथा उपर पट्टी बंदी हुई है माथा उपर सुखून बेरियो है अजमाल जी माराज बड़ा का बका हो गया बोले भगवान के कर दो खबरा में तो सुनयों तो कि आप तो बहुत बड़ा आद्मी हो आप तो इन तीन तुलोकरा नाथ हो आप तो बड़ा शक्तिशाली हो और आप इतना बड़ा शक्तिशाली हो तो फिर आप ने माथा उपर चोट कैसी है भगवान मुस्कराता कह दिया कि अजमाल थारे जड़ा कई बड़ा वगती दुनिया में बुले बगवान हो कई बुले कोई वगत मारे लाडूरी मार दी अजमाल जी बोलिया बगवान मैं तो भी मूरती ने मारी आप रे चोट गटू लागी तब श्री हरी विष्णू अजमाल जी महाराज ने समझाया बोले कि देख अजमाल उन मूर्ती में मारो वास नहीं होतो नी तो तू कोई बारा-बारा साल तक धोड़ी आतो अजमाल जी महाराज बगवान ने चर्णों में गिर गया और भगवान ने हाँ चोड़न विंती करने लागा अजमाल जी महाराज जब बगवान ने चर्णों में पड़या तो बगवान अजमाल जी महाराज ने कहो कि अजमाल जी चिंता ना करना थारे बड़ो विरम दे वेला अजमाल जी महाराज ने उस बात कोई पकड़ लिया तो ले बगवान बड़ो विरम दे वेला तो छोटो कुण वेला तब शीहरी विश्णो अजमाल जी महाराज ने खेने लगा बोले आजूडारी दूजिराब जिराब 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 जद चंदो करेरे आविदे आविदे बनियाब सूँ तुदा की देविसी बरस चोपनो नयो बास जद बरस चोपनो मास भाद वो नयो चांद जद उगेला बरस एकसेट वो नास भाद वो नयो चांद जद उगेला सुनरे अजमल ठारे पालडे तो दो ताबद जूलेला ओ पानी रो तो धूद बनेला कूपू पगल्या आंदने बबान के उतार की बात तालियों के साथ में दुनिया महाने मोसा बोले एक टाबद रेकार ले दुनिया महाने मोसा बोले एक टाबद रेकार ले तलिरबरा कुमारती अब आदने